Hello everyone, this is Deepika, welcome back. I hope कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं political ideas of Mao. हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये टॉपिक इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगर आप प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस को देख लें तो इस टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो आज के डिस्कशंस में मैंने वो सारे क्वेश्चंस को एड्रेस किया है जो माओ से पूछे जाते हैं। गेटिंग it? तो एक कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में हम डिस्कस करने वाले हैं political ideas of Mao. Video को डिटेल में शुरू करने से पहले एक हम्बल रिक्वेस्ट है guys, please subscribe my channel, share with your friends, क्योंकि मोर देन 80% जो मेरे व्यूवर्स हैं वो uh, मतलब नॉन सब्सक्राइबर्स हैं जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है। तो गाइज हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर मेरे वीडियोस आपको बेनिफिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। तो अगर हम political ideas of Mao की बात करें तो उससे पहले हम माओ का थोड़ा सा कॉन्टेक्स्ट समझ लेते हैं, टाइम पीरियड समझ ले, लेते हैं या उनके टाइम की जो सिचुएशंस थी उसे समझ लेते हैं। तो लाइफ ऑफ माओ की बात की जाए तो माओ आपको पता है कि आ, मतलब बॉर्न हुए थे 26 दिसंबर 1893 को China में और उनकी डेथ होती है 1976 को। जो माओ थे वो बिलोंग करते थे एक पुअर पीजेंट फैमिली, मतलब फार्मर की फैमिली से, किसान परिवार से बिलोंग करते थे। स्वाभाविक सी बात है कि उन्होंने एक जो जो China का फ्यूडल सिस्टम था, राइट, वहाँ का जो एक्सप्लॉइटेशन था फ्यूडल सिस्टम का, उसको बहुत ही क्लोजली ऑब्जर्व किया होगा क्योंकि वो एक पीजेंट फैमिली से बिलोंग करते थे। तो इस सिस्टम का वो एक पार्ट थे और उस सिस्टम में जो एक्सप्लॉइटेशन हो रहा था पीजेंट्स का, जो फार्मर्स थे, जो फ्यूड फ्यूडल्स के द्वारा, तो उसको बहुत ही क्लोजली ऑब्जर्व किया था कि किस तरीके से ये सिस्टम काम कर रहा है। फिर धीरे धीरे जो माओ हैं उन्होंने एनी how Marxist thought के इम्पैक्ट पे आते हैं, इंट्रोडक्शन होता है, एनी how उन्हें मार्क्सिस्ट थॉट पढ़ने को मिलते हैं। देन रसिया में जो लेनिन के लेनिन का काम था, जो वहाँ के बोल्शेविक रेवोल्यूशन की सक्सेस थी, उसकी न्यूज़ से इंटरेक्शन होता है माओ का। तो एनी how माओ को ये जो आइडियाज़ थे मार्क्सिस्ट आइडियाज़, चाहे वो karl marx के थॉट्स हों चाहे वो लेनिन के थॉट हों, काफ़ी ज़्यादा इम्पैक्ट करता है। और जब रसिया की बोल्शेविक रेवोल्यूशन की सक्सेस से सबसे ज़्यादा प्रभावित होते हैं माओ, और माओ को ये लगता है कि इस तरीके की रेवोल्यूशन अगर रसिया में सक्सेसफुल हो सकती है और जो वहाँ पे पावरफुल और ऑटोक्रेटिक रूलर था उसको ओवरथ्रू कर सकती है, उखाड़ फेंक सकती है, तो ऐसी चीज़ तो हम China में भी कर सकते हैं ना। तो China में जो फ्यूडल सिस्टम है, जो एक्सप्लॉइटेटिव सिस्टम है, हम इसे भी उखाड़ फेंक सकते हैं और एक तरीके का हम नया सिस्टम इंट्रोड्यूस कर सकते हैं।
गेटिंग इट? तो ओवरऑल डिस्कशन यही है कि एक तरफ कौन है जो एक्सप्लॉइट हो रहे हैं और एक तरफ वो हैं जो एक्सप्लॉइट, एक्सप्लॉइटेशन कर रहे हैं। ओवरऑल ये है कि जो एक्सप्लॉइटेशन कर रहे हैं उससे जुड़े हुए लोग, उससे जुड़ा हुआ सिस्टम, उससे जुड़े हुए कल्चर को एनी हाउ क्या करना है, ख़त्म करना है, राइट। ये एक तरीके से इन लोगों का गोल बन जाता है जो karl marx ने प्रेडिक्ट किया था, फिर लेनिन ने उसे रसिया में सक्सेसफुल बनाया। तो अब China, अब वही चीज़ माओ China में करेंगे। तो China की थोड़ी बहुत सिचुएशन सोसाइटी को समझ लेते हैं। तो बहुत सालों तक, बहुत कई सारी शताब्दियों, मतलब सेवरल सेंचुरीज़ तक China एक स्टेबल सोसाइटीज़ हुआ करती थी, मतलब एक तरीके से सेल्फ सफिशिएंट थी अपने आप में, राइट। कोई ऐसा कुछ मेजर पॉलिटिकल, सोशल या इकोनॉमिक अपवेल्स देखने को नहीं मिलता है, कि डिस्टर्बेंस देखने को नहीं मिलता है। फिर नाइनटीन्थ सेंचुरी में थोड़े बहुत चेंजेस आते हैं। स्वाभाविक सी बात है, जब ग्लोबल लेवल पर चेंजेस आ रहे थे, जो कॉलोनियलिज्म था वो स्प्रेड हो रहा था इम्पीरियलिस्ट पावर के द्वारा, राइट। जो कैपिटलिस्ट सिस्टम था वो एक वर्ल्ड सिस्टम बन रहा था, गेटिंग इट, वो नेशनल बाउंड्रीज से निकलकर इंटरनेशनल लेवल पर पहुंच रहा था। तो इसका प्रभाव China पर भी पड़ेगा। China क्या था, काफ़ी ज़्यादा रिसोर्सेज हैं China में, जो नेचुरल वेल्थ एंड रिसोर्सेज थे China के वो काफ़ी ह्यूज थे, तो वो फॉरेनर्स को अट्रैक्ट करते थे। जिस तरीके से फॉर एग्जांपल इंडिया को सोने की चिड़िया कहा जाता था एंशिएंट टाइम पे, मतलब जो इंडिया की नेचुरल वेल्थ थी, जो रिसोर्सेज थे, वो दुनिया भर के जो सुपर पावर्स थे, जो इम्पीरियलिस्ट पावर थे, उनको अट्रैक्ट करता था, राइट। जैसे चाहे वो मसाले हों, राइट, तो वो इंडिया से आकर ट्रेड करते थे। फिर धीरे धीरे ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना ट्रेड के लिए स्टैब्लिश हुई थी, फिर धीरे धीरे इंडिया को कॉलोनी बना लिया गया। तो इसी तरीके से China के जो नेचुरल वेल्थ एंड रिसोर्सेज थे उस पर भी नज़रें थी जो इम्पीरियलिस्ट पावर थी। आपको याद हो अगर जापान, जापान एक इम्पीरियलिस्ट पावर था और जो China की नेचुरल वेल्थ थी इस पर अपनी नज़र लगाए हुए था, गेटिंग इट। तो धीरे धीरे China के जो इंटरनल चेंजेस आते हैं वहाँ पर भी ट्रांजिशन होता है डायनेस्टीज़ का, जो जो वहाँ पे नेशनल पावर थी उस समय, जो किंगडम था उसके में चेंज आता है, फिर फॉरेनर्स का इंक्लूजन होता है वहाँ पर आकर धीरे धीरे। तो इस तरीके से जो एक स्टेबल सोसाइटीज़ थी वो एक डिस्टर्बेंस वाला पीरियड देखती है और इस तरीके से वहाँ पर चेंजेस शुरू होते हैं। जब माओ आते हैं तो अब हम ये देखेंगे कि जो माओ है उन्होंने अपने पॉलिटिकल आइडियाज़ क्या दिए। अभी तक तो हम बेसिक चीज़ समझ गए कि माओ किस तरीके की फैमिली से बिलोंग करते थे, किस तरीके के आइडियाज़ से इन्फ्लुएंस थे और China का क्या सिचुएशन था।
तो जो माओ है उनके पॉलिटिकल आइडियाज़ को ओवरऑल Maoism बोला जाता है, माओवाद अगर आपने सुना होगा। तो माओवाद या Maoism जो है ये कंबाइंड आइडियाज़ हैं जो माओ ने दिया है। अब ये तो नहीं कह सकते कि माओ अपने आइडियाज़ कहीं अलग से एकदम ही अलग थ्योरी दी है, राइट। अगर माओ एक मार्क्सिस्ट हैं जो karl marx के आइडियाज़ से इन्फ्लुएंस्ड थे, लेनिन के आइडियाज़ से इन्फ्लुएंस थे, तो मार्क्स और लेनिन के जो पॉलिटिकल थॉट थे उसमें थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन किया था माओ ने, किसके आधार पर, जो China की सिचुएशन थी। तो indigenous सिचुएशन ऑफ China के आधार पर जो माओ हैं उन्होंने मार्क्स और लेनिन के थॉट पे कुछ चेंजेस किए ताकि उससे उसे China में रेलेवेंट बनाया जा सके और China में भी रेवोल्यूशन लाई जा सके और China में भी कम्युनिज्म इस्टेब्लिश किया जा सके। तो ये सारे जो जो इम्प्रूव्ड वर्जन कह सकते हो आप या modified version of Marxist thought कह सकते हो जो माओ ने China की सिचुएशन के आधार पर तैयार किए थे, इसे ओवरऑल हम कहेंगे Maoism. तो अगर Maoism में लिखने को आता है तो हम वो सारे पॉलिटिकल थॉट लिखेंगे जो माओ ने दिए हैं। जैसे हम यहाँ पर देख लेते हैं, जैसे theory of revolution, theory of war, theory of power, theory of cultural revolution, theory of new democracy, theory of democratic dictatorship, theory of great leap forward, या theory of human worship, getting it, theory of contradictions हो गए। तो ये कुछ आइडियाज़ हैं जो माओ ने दिया था जो China के सिचुएशन के आधार पर थे। इनके ये सारे जो थ्योरीज या कंसेप्ट आप कह सकते हो जो माओ ने दिए हैं, इनके रूट्स आपको कहाँ पर मिलेंगे? karl marx या लेनिन के पॉलिटिकल आइडियाज़ में, बट थोड़ा बहुत मॉडिफिकेशन होगा China की सिचुएशन के आधार पर, गेटिंग इट। तो ये सारे कॉन्सेप्ट को अभी हम डिटेल में समझेंगे। अगर Maoism में क्वेश्चन आता है तो ये सारे पॉइंट्स आपको लिखने पड़ेंगे यहाँ पर, गेटिंग इट। तो अगर आपको इंट्रोडक्शंस पे तो आप इतना लिख सकते हो माओ की लाइफ के बारे में, China की सिचुएशन के बारे में, माओ के जो मेजर वर्क्स हैं, जो किताबें लिखी हैं उनके बारे में आप लिख सकते हो, जैसे on contradiction, new democracy, on coalition government, the people's democratic dictatorship. These are the some major या important works of the Mao जो आप अपने आंसर पे मेंशन कर सकते हैं for the value addition to get the extra marks, getting it. तो आ, माओ ने कॉन्ट्रडिक्शन के बारे में बात करी है। देखो कॉन्ट्रडिक्शंस के बारे में तो karl marx ने भी बात करी है, बट माओ का जो कंसेप्ट था कॉन्ट्रडिक्शन का वो थोड़ा सा अलग है।
कॉन्ट्राडिक्शंस क्या था? जैसे karl marx ने क्या कहा था कि जो सोसाइटी है, जो कैपिटलिस्ट सोसाइटी है, जो समाज है वहाँ का, उसमें जो कॉन्ट्रडिक्शन है, जो समाज है वो दो भागों में, दो क्लासेस में डिवाइडेड है। एक हैव्स क्लास जिसके पास ownership of the means of production है, दूसरी हैव्स नॉट क्लास जो वर्कर क्लास है, जो सिर्फ वेजेस के लिए काम करती है बट मीन्स ऑफ प्रोडक्शन या प्रॉपर्टी का ऑनरशिप नहीं है उसके पास, हैव्स नॉट क्लास। तो ये क्लास कन्फ्लिक्ट है, क्लास डिवीज़न है सोसाइटी में, गेटिंग इट। तो karl marx कहते हैं कि आपने karl marx का डायलेक्ट सुना होगा, पढ़ा होगा आपने, जिसमें वो बात करते हैं कि एक आइडिया आता है जिसको वो बोलते हैं थेसिस। थेसिस के जो एक थेसिस एक क्या है, बेसिकली आइडिया है। अब इस आइडिया का एक काउंटर आइडिया आएगा जिसे हम क्या बोलते हैं, एंटीथेसिस, राइट। ये क्या होता है, एंटीथेसिस, जो इस आइडिया का एक काउंटर आइडिया आया। अब ये दोनों काउंटर आइडिया के बीच में कॉन्ट्रडिक्शंस हैं क्योंकि एक दूसरे के अपोजिट हैं दोनों। अब इन दोनों का बेस्ट पार्ट मिला के क्या बनता है, सिंथेसिस। जैसे कि फॉर एग्जांपल जो आपका बनेगा communism according to Karl Marx. तो जो माओ है, आ, हाँ माओ है कि कहते हैं कि ये जो कॉन्ट्रडिक्शन है ये परमानेंट है, ये हमेशा रहेगा सोसाइटी में। जबकि karl marx कहते हैं कि कम्युनिस्ट समाज जब बन जाएगा, कम्युनिज्म इस्टेब्लिश हो जाएगा, कॉन्ट्रडिक्शन खत्म हो जाएगा। ठीक है, तो ये थोड़ा सा बेसिक इंट्रोडक्शन था कॉन्ट्रडिक्शंस का, जो बेसिक थ्योरी है इन लोगों का, जिस हिसाब से आइडियाज़ मूव करते हैं। अब हम आते हैं पॉलिटिकल आइडियाज़, जो हमारा मेन कंसर्न है हमारे सिलेबस में जो पूछा जाता है। ओके, तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कंसेप्ट या theory of revolution according to Karl Marx, sorry Mao, Karl Marx, क्योंकि हम मार्क्सिस्ट marxism पढ़ा रहे हैं तो वो मार्क्स निकल ही जाता है। सॉरी गाइस, इट्स माओ। तो हम थ्योरी ऑफ रिवॉल्यूशन पढ़ेंगे according to Mao. Okay, so देखो marxism में रिवॉल्यूशन जो क्रांति है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, चाहे वो karl marx ने किया हो, इसका कंसेप्ट दिया हो, चाहे वो लेनिन ने दिया हो रसिया में। तो माओ भी जब China की सिचुएशन बदल बदलेंगे, China का सिस्टम बदलना है हमें, वहाँ पे कम्युनिज्म इस्टेब्लिश करना है, राइट, फ्यूडलिज्म को ख़त्म करना है, तो ये सब कैसे होगा? क्रांति के आधार पर और क्रांति से होगा ना। ऐसा तो नहीं होगा कि बहुत पीसफुल हम कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड के थ्रू करेंगे। मार्क्सिस्ट आइडियाज़ हैं, स्वाभाविक सी बात है क्रांति के थ्रू होंगे। गेटिंग इट। अब क्रांति क्यों होगी? क्योंकि समाज में कॉन्ट्रडिक्शंस है। और ये आइडिया माओ माओ ने किससे बोरो किया है? karl marx और लेनिन के थॉट से। गेटिंग इट। तो सी, सी, सीधी सी बात ये है, जो क्रांति है, जो रिवॉल्यूशन है, वो किस लिए लाई जाएगी? To establish the communism, right. जो जो हम जो हम समाजवाद इस्टेब्लिश करने वाले हैं, और या जो हम कैपिटलिस्ट सिस्टम या फ्यूडल सिस्टम को उखाड़ फेंकने वाले हैं, राइट, ओवरथ्रू करने वाले हैं, वो हम रिवॉल्यूशन के थ्रू करेंगे। गेटिंग इट? अब रिवॉल्यूशन में एक नई चीज़ जो ऐड ऑन करी थी आ, माओ ने, वो था आपका कुछ टेक्निक्स। जैसे फॉर एग्जांपल karl marx क्या कह रहे थे? karl marx कह रहे थे कि जो वर्कर्स हैं उनके अंदर इस चीज़ की आ, मतलब खुद ही ये जान पाएंगे कि हमारा एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है और वो क्रांति करेंगे। लेनिन कहते हैं कि एक पॉलिटिकल पार्टी बनाई जाएगी जो वर्कर्स पे ये आइडियाज़ को डेवलप करेगा कि भाई आपका एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है और हम क्रांति करें। एक स्टेप आगे। अब जो माओ है वो कहता है कि ठीक है, पार्टी ज़रूरी है, एक वेल ऑर्गेनाइज्ड पार्टी स्ट्रक्चर होना चाहिए जो लीड करेगी रेवोल्यूशन को, लेकिन साथ ही साथ कुछ हमें न्यू टेक्निक्स भी ऐड ऑन करनी चाहिए, जैसे कि गुरिल्ला वॉरफेयर। अब गुरिल्ला वॉरफेयर क्या था? जैसे for example sudden attack against the enemy, आपको जो एनिमी है उस पर सडन अटैक करना है, कहीं से छुप के अटैक करना है, ऐसे षड्यंत्र बनाने हैं जिससे कि हमारे एनिमी को आइडिया ना लगे कि हम अटैक करने वाले हैं, तभी तो आप डिफीट कर सकते हैं उन्हें। Getting it? अब ये जो गुरिल्ला वॉरफेयर है, बाकी सारे जो न्यू कंसेप्ट हैं, ये किसके आधार पर हैं? जो China की indigenous, जो वहाँ की लोकल सिचुएशंस थी उसके आधार पर। Getting it? अब जो karl marx है, सॉरी माओ कहते हैं कि जो हमें इस तरीके के रेवोल्यूशन में, क्रांति में कोई एथिक्स, कोई प्रिंसिपल फॉलो नहीं कर, करना है। ओवरऑल ऑब्जेक्टिव हमारा क्या होना चाहिए? एनिमी को डिफीट करना, कि एनी हाउ जो हमारा दुश्मन है हमें उसे डिफीट करना है, और इसके लिए ज़रूरी है नेचुरली वो सारी टेक्निक्स को हम सेलेक्ट करेंगे, चूज़ करेंगे, एडॉप्ट करेंगे जो हमें स्ट्रांग बनाएगी और एनिमी से हम, एनिमी को हम हरा पाएंगे। तो रिवॉल्यूशन की फर्दर बात की जाए तो जो माओ है वो कहते हैं कि दो तरीके की रिवॉल्यूशन होती है, एक नेशनल रिवॉल्यूशन और दूसरी होती है democratic revolution. So democratic revolution क्या है? विद इन कंट्री, जो कंट्री में, जैसे फॉर एग्जांपल China एक कंट्री हो गई, तो China में जो एक्सप्लॉइटेटिव पावर्स हैं, जैसे जो फ्यूडल्स थे, जो जो पीजेंट्स या फार्मर्स का एक्सप्लॉयटेशन करते थे, तो विद इन कंट्री मतलब China के अंदर जो एक्सप्लॉयटेटिव सिस्टम है उनका indigenous, उसको उखाड़ फेंकना है। उसके लिए हम क्या लाएंगे? लोकतांत्रिक क्रांति, डेमोक्रेटिक रिवॉल्यूशन। और इसके बाद दूसरी रिवॉल्यूशन हम लाएंगे नेशनल रिवॉल्यूशन।
राइट। नेशनल रिवॉल्यूशन किसके खिलाफ होगी? Against the imperial power. For example China में अगर हम बात करें तो ये किसके खिलाफ होगी? जापान के खिलाफ। ये तो विद इन China के अंदर ही था, उस किंगडम के खिलाफ जो एक्सप्लॉइटेटिव सिस्टम था। National revolution against the imperial power, जैसे फॉर एग्जांपल China जापान के खिलाफ युद्ध करेगा, रिवॉल्यूशन करेगा, क्रांति करेगा। और इन दोनों रिवॉल्यूशन को मिलाकर माओ ने कहा है ये पीपल्स रिवॉल्यूशन नाम दिया है इसे। तो ये, ये दोनों, ये कंसेप्ट समझ आया कि what is people revolution, what is national revolution and what is democratic revolution. According to Mao जो रिवॉल्यूशन है, जो क्रांति है, वो स्टार्ट होगी रूरल एरियाज से, जो गांव देहात के क्षेत्र हैं वहाँ से वो क्रांति शुरू करेंगे। क्यों वहाँ से शुरू करेंगे? क्योंकि जो गांव देहात, जो रूरल एरियाज होता है वो सिटी को सराउंड करता है। फॉर एग्जांपल ये सिटी है या यहाँ कहीं सिटी है या ये सिटी है, तो सिटी तो छोटी सी हो गई, उसके आसपास का एरिया तो रूरल एरियाज़ हो गया। तो माओ कहते हैं कि जो ये रूरल एरियाज़ हैं हम यहाँ पर क्रांति शुरू करें ताकि जो ये सिटी है ना इसको हम इंसर्कल कर लें, घेर लें चारों तरफ से, और इस तरीके से शहर में जो ज़्यादा पावरफुल लोग हैं उनसे डिफीट, उनको डिफीट करना या उनसे जीत पाना आसान हो जाएगा अकॉर्डिंग टू माओ। क्यों? क्योंकि आपने चारों तरीके, त-, चारों तरफ से इंसर्कल कर लिया है। अब ये क्या करेंगे? अब आसानी से गुरिल्ला वॉरफेयर कर सकते हैं, अटैक कर सकते हैं, राइट, इस तरीके से। तो revolution will start from the rural areas. Revolutionary class में इन्होंने बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास बताई, पीजेंट क्लास। karl marx ने क्या कहा था? जो रिवॉल्यूशनरी क्लास है, जो क्रांति करेगी, वो क्लास किसके, वो क्लास कौन सी होगी? वर्कर, वर्कर्स की होगी, वर्किंग क्लास। जबकि जो लेनिन है वो कहते हैं कि हाँ वर्किंग क्लास ठीक है, लेकिन पीजेंट्स भी महत्वपूर्ण हैं। उन्होंने इस, इन पीजेंट्स को इंक्लूड किया था लेनिन ने। लेकिन जो माओ है उन्होंने पीजेंट्स को सबसे प्राइमरी माना, ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी। गेटिंग इट? तो ये था रिवॉल्यूशन का कॉन्सेप्ट। आप पीपल्स रिवॉल्यूशन का कॉन्सेप्ट ज़रूर मेंशन करना अपने एग्जाम में, राइट। नेक्स्ट इसी, अ, रिवॉल्यूशन का एक पार्ट पढ़ें तो concept of cultural revolution, right. अब cultural revolution क्या कंसेप्ट है माओ का? कल्चर का मतलब समझते हो आप? कल देखो, क्रांति का तो मतलब समझ में आ गया कि क्रांति करनी है, जो एग्जिस्टिंग सिस्टम है उसको एनी हाउ रिमूव करना है और एक न्यू सिस्टम एस्टैब्लिश करना है विद द हेल्प ऑफ क्रांति या रिवॉल्यूशन। कल्चर जब अगर आगे एड ऑन हो गया है तो कल्चर का मतलब होता है कुछ फेथ, वैल्यूज, हम कुछ बिलीफ होते हैं हमारे, कुछ फेथ होते हैं जो हमारे कस्टम्स होते हैं जिन्हें हम प्रैक्टिस करते हैं, कुछ हमारी वैल्यूज़ होती हैं। और हर एक कल्चर के अपने बिलीफ हैं, अपने वैल्यूज़ हैं, अपने कस्टम्स हैं। गेटिंग इट? तो cultural revolution में माओ कहते हैं कि जो कम्युनिस्ट आइडियाज़ हैं, जो कम्युनिज्म वाले बिलीफ हैं, वैल्यूज़ हैं, उनको प्रमोट करने की बात करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि फॉर एग्जांपल आपने पॉलिटिकल कल्चर ला दिया। पॉलिटिकल कल्चर मतलब जो पॉलिटिकल सिस्टम है, पॉलिटिकल बिलीफ होते हैं, पॉलिटिकल वैल्यूज़ होते हैं, जैसे communism, democracy, right, totalitarian, authoritarian government हो गई फॉर एग्जांपल। तो ये सब क्या है, पॉलिटिकल कल्चर हो गए। जैसे फॉर एग्जांपल मोनार्की हो गया, गेटिंग इट। तो इसी तरीके से पॉलिटिकल कल्चर, पॉलिटिकल कल्चर में हमने जो ऊपर हमने क्रांति का कंसेप्ट पढ़ा है उसके थ्रू हमने कम्युनिज्म इस्टेब्लिश कर दिया, कैपिटलिस्ट को उखाड़ फेंका, राइट। कम्युनिज्म एक पॉलिटिकल कल्चर हो गया। लेकिन हमें जो, जो cultural revolution के थ्रू जो सुपर स्ट्रक्चर है, जैसे फॉर एग्जांपल हमारा जो स्टेट हो गया, राइट, या, या हमारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हो गए, या हमारे सोशल इंस्टीट्यूशंस हो गए, हमारे आर्ट हो गया, लिटरेचर हो गया, लॉ हो गया, या न्यूमरस ऑर्गेनाइजेशंस जो होते हैं हमारे आ, समाज में, उन पे भी इस कम्युनिज्म का इन्फ्लुएंस होना चाहिए। जो कम्युनिस्ट वैल्यूज़ हैं उनको हमें वहाँ पर इम्पार्ट करना है। आपने karl marx के अगर विचार आपने थोड़े बहुत पढ़े हैं, क्योंकि अगर आप माओ पढ़ रहे हो तो स्वाभाविक सी बात है karl marx आपने पढ़ा होगा। karl marx ने एक आइडिया दिया था बेस और सुपर स्ट्रक्चर का थ्योरी। बेस क्या था? According to Marxist thought economic जो स्ट्रक्चर होता है। सुपर स्ट्रक्चर क्या होता है? जो स्टेट पॉलिटिकल से रिलेटेड है मतलब। तो मार्क्सिस्ट थॉट पे ये माना जाता है कि जो बेस है ना, ये ये बेस हो गया, ये सुपर स्ट्रक्चर हो गया ऊपर। जो बेस है मतलब इकोनॉमिक स्ट्रक्चर डिसाइड करते हैं कि सुपर स्ट्रक्चर पॉलिटिकल स्ट्रक्चर कैसा होगा। गेटिंग इट? तो ये बहुत ज़रूरी है कि हमें दोनों ही चीज़ों को कम्युनिज्म के अकॉर्डिंग इस्टेब्लिश करना है, राइट। अगर फॉर एग्जांपल जैसे माओ ने देखा कि जो चाइनीज़ सोसाइटीज़ हैं, फॉर एग्जांपल China में अगर हमें प्योर कम्युनिस्ट सोसाइटी को स्टैब्लिश करना है तो हमें ज़रूरी है कि हम इस सुपर स्ट्रक्चर को भी चेंज करें cultural revolution के थ्रू। हमें जैसे फॉर एग्जांपल जो वेस्टर्न लिटरेचर है, जो वेस्टर्न सोशल कस्टम्स हैं, जो वेस्टर्न इंस्टीट्यूशंस हैं, उन्हें भी हमें क्या करना होगा, हटाना होगा।
राइट। जैसे माओ कह रहे हैं कि economic structure of the China तो सोशलिस्ट है, लेकिन जो सुपर स्ट्रक्चर, जो इंस्टीट्यूशन, लिटरेचर, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, उन्हें भी हमें सोशलिस्ट आइडियाज़ के आधार पर डेवलप करना होगा। ऐसा नहीं होगा कि हम वेस्टर्न, हम, जो हम सोशलिस्ट आइडियाज़, हमारा इकोनॉमिक प्रोडक्शन तो चल रहा है, लेकिन एजुकेशन हम वेस्टर्न एजुकेशन दे रहे हैं, ये कॉन्ट्राडिक्शन नहीं चलेगा अकॉर्डिंग टू माओ। और इसी कॉन्ट्राडिक्शन को दूर करने के लिए जो माओ है वो बात करते हैं cultural revolution की, कि हमें जो चाइनीज़ सोसाइटीज़ हैं उनको हमें क्लीन करना है जो वेस्टर्न सोशल कल्चर है वहाँ का, उससे। गेटिंग इट। और इसके लिए ये इन्होंने कंसेप्ट दिया था रेड गार्ड्स का, जो घर घर जाकर जो जो माओवाद के विचार हैं, जो माओ संहिता थी, जो Maoism है, माओ के थॉट्स थे, उनको वहाँ पर जाकर वो प्रचार करेंगे, लोगों को अवेयर कराएंगे वो थॉट्स को जो माओ के माओ के थॉट्स थे। इसमें एक कॉन्सेप्ट मिलेगा आपको गैंग्स ऑफ फोर, जिसे चंडाल चौकड़ी कहते हैं। तो these are the four these are the four name here, जो गैंग्स ऑफ द फोर, ये कभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपको मिल सकता है अगर आप UGC NET JRF करोगे कल को तो उसमें। तो चंडाल चौकड़ी, गैंग्स ऑफ फोर, जिन्होंने सबसे ज़्यादा एफर्ट्स दिए थे cultural revolution को हेल्प करने पे, जो घर घरों में जाकर क्या करते थे, वहाँ पर जो माओ के थॉट्स थे, माओ के जो थॉट के एलिमेंट्स थे, वो लोगों को सिखा रहे थे। माओ की शिक्षा आप इसे कह सकते हो। और जो लोग इसे नहीं एक्सेप्ट कर रहे थे, इससे एग्री नहीं हो रहे थे, उनको मार दिया जाता था। सिंपल सी बात ये थी, राइट। तो इसमें आप ये ये नाम याद रखोगे। और फिर ये cultural revolution फेल होती है कब, जब ये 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 गैंग, ये जो गैंग है ये ख़त्म हो जाता है तब। ओके, तो ये था cultural revolution. एक तरीके से ब्रेन वॉश करना, माइंडसेट को चेंज करना, थॉट प्रोसेस को चेंज करना, ओवरऑल अगर मैं cultural revolution के बारे में कहूँ तो यही था। और किसके किसके आधार पर, माओ की एजुकेशन, माओ की जो थॉट्स थे, माओ की जो शिक्षा थी, उसके आधार पर चेंज करना। गेटिंग इट। और जो अपना थॉट प्रोसेस नहीं चेंज करेगा उसे मार दिया जाएगा। नेक्स्ट एक कंसेप्ट है ग्रेट लीप फॉरवर्ड, जो माओ के पॉलिटिकल आइडियाज़ में आपको पढ़ने को मिलेगा। तो ग्रेट लीप फॉरवर्ड को हिंदी में कहते हैं लंबी छलांग लगाना। लंबी छलांग जैसे फॉर एग्जांपल आपने एक ही बार में कोई बड़ी तीर मार ली, कोई बड़ा गोल अचीव कर लिया एक ही बार में, ये हो गया लंबी छलांग, राइट, ग्रेट लीप फॉरवर्ड। तो इसमें आ, माओ ने एक नारा दिया था कि हमें जो three years sorry thousand years का इकोनॉमिक ग्रोथ, इकोनॉमिक डेवलपमेंट या सुख जिसे उन्होंने कहा था, राइट, और सुख का मतलब इकोनॉमिक टर्म्स में, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के टर्म्स में, तो थाउजेंड ईयर के जो सुख था हमें वो थ्री इयर्स में अचीव करना है। समझ रहे हो कितना अनरियलिस्टिक टारगेट है, कितना ह्यूज टारगेट है ये। आपसे जैसे वही कहा जाए कि आपको जैसे फॉर एग्जांपल हम फर्स्ट से ट्वेल्थ क्लास तक की पढ़ाई करते हैं, पढ़ते हैं ना कि इसके पहले भी होता है केजी ये सारी चीज़ें, बट स्टिल अगर हम मोटा मोटा कंसीडर करें तो फर्स्ट क्लास से ट्वेल्थ क्लास तक की पढ़ाई करते हैं और इसमें हमें इतने ईयर्स लग जाते हैं, बारह साल। लेकिन अगर ये लंबी छलांग से के आधार पर हम इसे देखें तो आपने दो टू ईयर्स में ही, for example first and second class में ही आपने ट्वेल्थ क्लास तक की एजुकेशन अचीव कर ली, गेन कर ली। इतना सेकंड क्लास में आपको इतना आ गया जितना ट्वेल्थ क्लास के बच्चे को आता है। तो ये एक लंबी छलांग हो गई ना, ग्रेट लीप फॉरवर्ड। तो कुछ इसी तरीके से जो माओ ने थॉट दिया था अपना ग्रेट लीप फॉरवर्ड का, ये इकोनॉमिक टर्म्स में था। इकोनॉमिक डेवलपमेंट को इतना बढ़ा देना था कि फॉर एग्जांपल जो अगले हज़ार साल में जो इकोनॉमिक डेवलपमेंट हम करने वाले हैं उसको हमें तीन साल में ही कर लेना है। मतलब हमें अपने जो स्मॉल स्केल लोकल इंडस्ट्रीज़ हैं उनको डेवलप कर लेना है, एग्रीकल्चर डेवलप कर लेना है, लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़ को डेवलप कर लेना है एक तीन साल में ही। जबकि जनरली कैसे होता है, एग्रीकल्चर थोड़ा एडवांस होगा, फिर थोड़े बहुत इंडस्ट्रीज़ लगेंगे, फिर लार्ज इंडस्ट्रीज़ लगेंगे, ये होता है ना ग्रेजुअल प्रोसेस। लेकिन माओ ने ग्रेट लीप फॉरवर्ड के कंसेप्ट से इकोनॉमिक डेवलपमेंट को आ, एकदम वेव की तरीके से, गेटिंग इट, ग्रेजुअली नहीं, हमें क्या करना है, वेव जैसे एकदम से ट्रांसफॉर्म कर देना है, जैसे ग्रेट स्टॉर्म की तरीके से एक तूफान आया, मतलब तूफान के तरीके से, तूफ़ानी आ, मतलब आ, एक तरीके से कह सकते हो कि तूफ़ानी काम करना है हमें इकोनॉमिक ग्रोथ में। हमें एकदम ऑल ऑफ सडन चारों तरफ इंडस्ट्रीज़ लग रही हैं, लार्ज इंडस्ट्रीज़ लग रही हैं, खूब सारा मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है, प्रोडक्शन हो रहा है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो रहे हैं, शहर बस रहे हैं, ये सारी चीज़ें। एग्रीकल्चर का मैकेनाइजेशंस हो रहा है, एडवांसमेंट हो रहा है, टेक्नोलॉजी इन वहाँ पे, जैसे फॉर एग्जांपल स्पेस मिशन की बात की जाए तो स्पेस में हमारे सैटेलाइट्स लग रहे हैं, राइट, ये सारी चीज़ें, साइंटिफिक डेवलपमेंट हो रहा है। तो इस तरीके से आपके चारों तरफ एक्सप्रेसवेज, हाईवेज बन रहे हैं, एयरपोर्ट्स बन रहे हैं फॉर एग्जांपल। तो ये था ग्रेट लीप फॉरवर्ड। समझ में आ गया आपको? तो माओ कह रहे थे कि हमारा जो China में इतना ज़्यादा नेचुरल रिसोर्सेज थे, नेचुरल वेल्थ थे, जिसकी तरफ इम्पीरियल पावर्स अपनी नज़रें गड़ाई हुई थी, उनको यूज़ करो, मोबिलाइज करो। China की जो पॉपुलेशन है, अनएम्प्लॉयड पॉपुलेशन, उसको एम्प्लॉयमेंट में लगाओ, इन फैक्ट्रीज़ पे लगाओ, इन एग्रीकल्चर पे लगाओ, ताकि हम ये जो हमारे रिसोर्सेज हैं, चाहे वो नेचुरल रिसोर्सेज हो, चाहे वो ह्यूमन रिसोर्स हो, इन सबको यूटिलाइज करो इकोनॉमिक प्रोग्रेस के लिए, राइट। तो आई होप कि ग्रेट लीप फॉरवर्ड का कंसेप्ट समझ में आ गया हो आपको। मतलब एक लंबी छलांग लगाना, हमें ये अगर आपको ग्रेट लीप फॉरवर्ड लिख रहे हो माओ के पॉलिटिकल आइडियाज़ में, तो ये ज़रूर मेंशन करना कि जो थाउजेंड ईयर्स का इकोनॉमिक डेवलपमेंट है that we have to achieve within three years, right. But ये आपको पता है सक्सेसफुल तो नहीं होगा, फेल्ड हो जाता है 1958 में। नेक्स्ट पॉलिटिकल आइडियाज़ अगर हम माओ की बात करें तो वो है आपका hundred flowers bloom थ्योरी। ये क्या है भाई? जो hundred flowers ब्लूम, इसका सिंपल सा मतलब है आइडियाज़ से, गेटिंग इट, आइडियाज़। और आइडियाज़ का मतलब है freedom of thought and expression. यहाँ पे hundred flowers ब्लूम मतलब आइडियाज़ को पनपने दो, अगर हम अपनी लैंग्वेज में इसे बोलें तो आइडियाज़ को पनपने दो। हम कहते हैं ना कि आने दो आइडियाज़ को, ताकि आप बेटर आइडिया को सेलेक्ट कर पाओ। एक तरीके से ब्रेन स्टॉर्मिंग जैसे हम कहते हैं कि हम ग्रुप में डिस्कशन कर रहे हैं, ब्रेन स्टॉर्मिंग कर रहे हैं किसी मुद्दे पर, किसी मैटर पे, ये पर्सन अपने आइडिया देगा, ये अपने देगा, ये देगा, इस तरीके से हम एक बेटर कंक्लूजन तक पहुंच पाएंगे। तो जो माओ का hundred flowers ब्लूम थ्योरी था वो रिलेटेड था freedom of thought and expression से। अब पर्पस क्या था? देखो, पर्पस ये था कि to figure out the communism की शॉर्ट कमिंग्स क्या हैं, ये फाइंड आउट करना पर्पस था। तो फ्रीडम ऑफ थॉट का ये मतलब बिल्कुल भी नहीं है जो आज हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में फॉर एग्जांपल इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में हमें अंडर आर्टिकल 19 जो हमें freedom of thought thought and expression मिला हुआ है एज अ फंडामेंटल राइट, ये इससे बहुत ही डिफरेंट था जो माओ का hundred flower of bloom theory या freedom of thought and expression का कंसेप्ट था। गेटिंग इट? माओ का कैसे डिफरेंट था अब इसे हम समझते हैं। कम्युनिज्म के एक तरफ सपोर्टर्स भी होंगे तो दूसरी तरफ नॉन सपोर्टर्स होंगे। तो जो freedom of thought and expression का कंसेप्ट था ये किसके लिए था? कम्युनिज्म के जो सपोर्टर्स थे।
ना कि उनके लिए जो कम्युनिज्म के नॉन सपोर्टर्स थे या क्रिटिक्स थे। इन्हें तो मार दिया जाता था। माओ की जो शिक्षा को एक्सेप्ट नहीं करेगा, क्रिटिसाइज़ करेगा, माओ की शिक्षा मतलब जो कम्युनिज्म से रिलेटेड थी, गेटिंग है, उसे एक्सेप्ट नहीं करेगा तो वो तो नॉन सपोर्टर्स हो गए, उन्हें मार दिया जाएगा। या तो आप एक्सेप्ट कर लो और या तो अपनी जान गंवाओ, दो ऑप्शंस थे, गेटिंग है। तो जो ये थॉट एंड एक्सप्रेशन का फ्रीडम जो मिली हुई थी, ये किसको मिली हुई थी? जो सपोर्टर्स थे कम्युनिज्म के। और मेन पर्पस क्या था माओ को ये freedom of thought and expression देना, ताकि इसको एक मेथड ऑफ डिस्कशन के रूप में लिया गया, राइट, कि अगर हम लोगों को थॉट एक्सप्रेस करने की फ्रीडम देंगे तो ये इससे लोग डिस्कशन करेंगे कम्युनिज्म के बारे में, राइट। और इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, कम्युनिज्म की जो शॉर्ट कमिंग्स हैं, जो कमियां हैं, जो खामियां हैं, उनको फिगर आउट कर सकते हैं। और इस तरीके से हम जब आपको कमियां पता चल जाएंगी अपने सिस्टम की, तो उन कमियों को आप रिमूव कर सकते हो, करेक्ट कर सकते हो, ताकि कम्युनिज्म को का बेस्ट वर्जन आप बना सकें। Got the idea? Hundred flowers bloom and hundred school of thought content. Getting it? तो ये कैंपेन चलाया गया था कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ China के द्वारा इन 1956 में, जिसे लीड कर रहे थे माओ। ओके, तो ये समझ लेना। ओके, तो आ, ये हो गया आपका। बट हाँ, ये ज़रूर ध्यान रखना कि ये non supporters of the communism के लिए नहीं था फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन कि आप गवर्नमेंट या जो communist party of the China थी उसको क्रिटिसाइज़ कर सकते हो, नहीं। Getting it? Next concept, concept आता है माओ का थ्योरी ऑफ वॉर। तो जो माओ हैं वो वॉर के बहुत बड़े सपोर्टर थे, राइट। माओ क्या थे? वॉर के बहुत बड़े सपोर्टर थे, क्योंकि वॉर के थ्रू ही तो आप एक्सप्लॉइटेशन को एंड कर सकते हो। और ये वॉर किसके खिलाफ था? एक्सप्लॉइटेशन के। आपके विद इन कंट्री जो फ्यूडल सिस्टम था फॉर एग्जांपल China में, उसके खिलाफ वॉर हो गया। नेशनल लेवल पे वॉर किसके खिलाफ हो गया? जो इम्पीरियल पावर्स थी, फॉर एग्जांपल जापान के खिलाफ, यूएसए के खिलाफ, यूके के खिलाफ, फ्रांस के खिलाफ, ये सारी क्या थी? इम्पीरियल पावर्स थी उस टाइम की, राइट। तो वॉर अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन, इसलिए माओ है वो कहते हैं वॉर बहुत ज़रूरी है, इसके थ्रू ही हम एक्सप्लॉइटेशन का एंड कर सकते हैं, जो एक्सप्लॉइटेटिव सिस्टम है उसको एंड कर सकते हैं, कोलैप्स कर सकते हैं, राइट। तो ये नेशनल लेवल पे भी ज़रूरी है क्योंकि हमें नेशनल इंडिपेंडेंस भी चाहिए, और ये इंटरनेशनल लेवल पे भी ज़रूरी है क्योंकि हमें इम्पीरियल पावर के खिलाफ लड़ाई करनी है, इम्पीरियल पावर को नष्ट करना है, राइट। तो इस आ, माओ कहते हैं कि जो वर्ल्ड वॉर वन एंड टू था, they badly impacted the capitalism and imperialism, right. तो ये इस ये वॉर को जस्टिफाई करते हैं, जो माओ हैं वो कहते हैं वो वर्ल्ड वॉर जो वन था या टू था, दोनों ही जो युद्ध थे वो अच्छे थे क्योंकि इन्होंने कैपिटलिज्म और इंपीरियलिज्म को काफ़ी हद तक इम्पैक्ट किया है बैडली, एक तरीके से पंगु बना दिया है इन सिस्टम को, कैपिटलिज्म को और इंपीरियलिज्म को। अब हमें थर्ड वर्ल्ड वॉर की ज़रूरत है जो पूरी तरीके से इन्हें ख़त्म करेगा, कैपिटलिज्म को और इंपीरियलिज्म को, और क्या इस्टेब्लिश करेगा, कम्युनिज्म इस्टेब्लिश करेगा। गेटिंग इट? तो ये वॉर के बारे में कुछ कंसेप्ट था। थ्योरी ऑफ पावर आप लिख सकते हो Maoism में। पावर को बहुत ज़्यादा एडमायर करते हैं माओ अपने पॉलिटिकल आइडियाज़ में। उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है कि political power grows out of the barrel of a gun, right. तो अगर आपको military power of the nation को ग्रो करना है या पॉलिटिकल पावर को ग्रो करना है तो आपको गन का इस्तेमाल करना ही पड़ेगा। मतलब पावर बहुत इंपॉर्टेंट है। हर कोई चाहेगा कि वो पॉलिटिकल पावर को अपनी ग्रो करे, मिलिट्री पावर को ग्रो करे। उसके लिए आ, उसके चाहिए होगा कि क्या क्या चीज़ें करे वो, आपको चाहे वेपन इस्तेमाल करे, चाहे वो अपनी मिलिट्री को स्ट्रेंथन करे, पावर बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट right? अगर आप आप पावरफुल है तभी तो वॉर, अगर आप for example war against exploitation कर रहे हैं तो इस वॉर को अगर आप जीतना है, विनर होना है, तो आपको पावरफुल होना पड़ेगा ना, आपको गन का इस्तेमाल करना पड़ेगा, आपको मिलिट्री इस्तेमाल करनी पड़ेगी। गेटिंग इट? जैसे फॉर एग्जांपल अभी प्रेजेंट में आपने नक्सलिज्म सुना होगा इंडिया में, तो वो गन के आधार पर ही तो पॉलिटिकल पावर पाना चाह रहे हैं। अब जो हमारी मिलिट्री है उस पर अटैक करते हैं, जो गवर्नमेंट सेटअप्स हैं, गवर्नमेंट स्कूल्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, उन पर अटैक करते हैं। तो गन के आधार पर ही तो ये क्या कर रहे हैं, पॉलिटिकल पावर को कैप्चर करना चाह रहे हैं। गेटिंग इट? जो किसी भी सोसाइटी, किसी भी कंट्री के लिए बहुत बड़ा इंटरनल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट है। एक नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है new democracy. हाँ, new democracy का कंसेप्ट कब आता है? After revolution. For example society में, China में फॉर एग्जांपल क्रांति हो गई, हमें कम्युनिज्म इस्टेब्लिश करना है, तो आफ्टर क्रांति क्या होगा, एक ट्रांजिशन फेज आएगा। मतलब ऐसे नहीं है कि तुरंत ही आपका कम्युनिज्म इस्टेब्लिश हो जाएगा। कोई ऐसी चीज़ तो है नहीं कि हमने इस सिस्टम को यहाँ से एक सेकेंड चीज़ है उससे रिप्लेस कर दिया। एक ट्रांजिशन फेज आता है आइडियाज़ में या सिस्टम में। तो आफ्टर रेवोल्यूशन डायरेक्ट कम्युनिज्म नहीं आएगा, एक ट्रांजिशन फेज आएगा, देन कम्युनिज्म एस्टैब्लिश होगा। अब इस ट्रांजिशन फेज में karl marx ने कहा था कि वर्कर्स की डिक्टेटरशिप आएगी।
कुछ समय के लिए, जो ट्रांजिशन पीरियड टेम्प्ररी होगा, फिर इसके बाद कम्युनिज्म इस्टेब्लिश होगा। जबकि जो माओ है वो कहते हैं कि ये जो आफ्टर रेवोल्यूशन ट्रांजिशन फेज होगा इसमें new democracy का सिस्टम होगा, ना कि डिक्टेटरशिप ऑफ द वर्कर्स। ये कुछ मॉडिफिकेशंस थे जो माओ ने China के आधार पर किया था, China की जो सोसाइटी थी। अब फिर ये new democracy क्या है माओ, तो माओ के अकॉर्डिंग जो new democracy है इसमें सभी सेक्शंस का इंक्लूजन होगा, कैपिटलिस्ट सोसाइटी का भी होगा, राइट, जो हमारे वर्कर्स हैं, जो पीजेंट्स हैं, सबका होगा, सभी, सभी सेक्शंस इंक्लूडेड होंगे। ये डि-, किसी भी एक पर्टिकुलर क्लास की डिक्टेटरशिप नहीं होगी। क्यों ऐसा माओ ने बोला था? माओ कहते हैं कि अगर हमें फॉर एग्जांपल किसी भी देश का, जैसे फॉर एग्जांपल China में माओ बात कर रहे हैं कि China का हमें डेवलपमेंट करना है, राइट, इकोनॉमिक ग्रोथ करनी है, तो हमें कैपिटलिस्ट क्लास चाहिए ना। मैन्युफैक्चरिंग कौन करेगा, पैसे इन्वेस्ट कौन करेगा, तो इसके लिए हमें कैपिटलिस्ट क्लास चाहिए। हमें मिक्स्ड इकोनॉमी अडॉप्ट करनी होगी इस new democracy में, जहाँ पे हम कैपिटलिज्म को भी अलाउ करेंगे एंड सोशलिज्म को भी अलाउ करेंगे। हमारी स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज़ भी होंगी, लार्ज स्केल इंडस्ट्रीज़ भी होंगी, राइट। जो नेशनल कैपिटलिस्ट हैं हम उन्हें भी इस रूलिंग सिस्टम में, पॉलिटिकल सिस्टम पे इंक्लूड करेंगे। हम सिर्फ वर्कर्स की अगर डिक्टेटरशिप ला देंगे, कैपिटलिस्ट को ख़त्म कर देंगे, तो इकोनॉमिक ग्रोथ कैसे होगी सोसाइटी में, राइट। तो इसलिए माओ कहते हैं कि new democracy. अब डेमोक्रेसी का मतलब यही है कि participation of the all sections, getting it. अब ये आपको समझ में आ गया होगा कि माओ ने new democracy क्यों अडॉप्ट किया था, क्योंकि हमें इकोनॉमिक डेवलपमेंट, प्रोडक्शन डेवलपमेंट सब करना है ना, तो ये जो कैपिटलिस्ट क्लास रहेगी इनका भी हमें इंक्लूजन करना होगा पॉलिटिकल सिस्टम में, ताकि हम अपना प्रोडक्शन जारी रखें, हम इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट जारी रखें, राइट। नेक्स्ट हम, अ, बात कर सकते हैं पॉलिटिकल आइडियाज़ डेमोक्रेटिक डिक्टेटरशिप पे। अब डेमोक्रेटिक भी है और डिक्टेटरशिप भी है। सी, स्टेट रिप्रेजेंट करता है और एक्ट करता है किसके, on the behalf of people, people के बिहाफ में, राइट। तो इस तरीके से जो माओ, अ, जो माओ है वो dictatorship of the proletariat class, मतलब जो वर्कर क्लास है उसकी बात नहीं करते हैं, गेटिंग इट? किसकी बात करते हैं? डेमोक्रेटिक डिक्टेटरशिप की। और डेमोक्रेटिक डिक्टेटरशिप का मतलब ये है कि जो स्टेट है, फॉर एग्जांपल जो चाइनीज़ फॉर एग्जांपल गवर्नमेंट है, ये जनता के बिहाफ में डिसीज़न लेती है, जनता के बिहाफ में एक्शन लेती है। और ये एक्शंस क्यों लेती है? ताकि हम रिएक्शनरी फोर्सेस, एक्शन लेने की कब ज़रूरत पड़ेगी कि हमें रिएक्शनरी जो फोर्सेस हैं उनको दबाना है। अब रिएक्शनरी फोर्सेस फॉर एग्जांपल हमें कम्युनिज्म इस्टेब्लिश करना था China में, तो बहुत सारे नॉन सपोर्टर्स थे कम्युनिस्ट के, तो वो तो रिएक्शनरी फोर्सेस हो गए ना, वो कम्युनिज्म को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। गेटिंग इट? तो इस तरीके से डेमोक्रेटिक डिक्टेटरशिप का कंसेप्ट लिख सकते हैं आप। थ्योरी ऑफ इंपीरियलिज्म, इंपीरियलिज्म अब तक आपको समझ में आ ही गया होगा कि जब कोई बाहरी पावर आकर किसी कंट्री को अपना सब्जुगेट कर लेती है, वहाँ के इकोनॉमिक रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करती है। जैसे फॉर एग्जांपल जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने इंडिया को किया था, अपनी कॉलोनी बनाई थी। थ्योरी ऑफ कंट्राडिक्शंस हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है ऊपर कि एक थीसिस मतलब एक आइडिया आता है जिसे हम थीसिस कहेंगे, उसका काउंटर आइडिया को हम एंटीथेसिस कहते हैं, और दोनों को से, आ, से मिलाकर जो कंक्लूजन निकलता है, जो परफेक्ट आइडिया मिलता है, वो सिंथेसिज्म होता है। karl marx कहते हैं कि जब कम्युनिज्म इस्टेब्लिश हो जाएगा तो ये कॉन्ट्रडिक्शन ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि क्लासलेस सोसाइटी रहेगी, वहाँ पे कोई क्लास कन्फ्लिक्ट नहीं होगा, तो कॉन्ट्रडिक्शन भी नहीं होगा। माओ कहते हैं कि जो कॉन्ट्रडिक्शन है ये फॉरएवर है, ये कभी एंड नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि हमने कम्युनिज्म इस्टेब्लिश कर लिया तो हमारा कॉन्ट्रडिक्शन ख़त्म हो गया, नहीं, कॉन्ट्रडिक्शन हमेशा चलेगा और कॉन्ट्रडिक्शन बहुत अच्छी चीज़ है अकॉर्डिंग टू माओ, क्योंकि इस तरीके से आप बेस्ट आइडिया हमेशा जनरेट कर सकते हो। भाई अगर आ, एक आइडिया का काउंटर आइडिया आता आता है, ये प्रोसेस निरंतर चलती रहती है, कॉन्टीन्यूअस है, तो आपको हमेशा बेस्ट वर्जन ऑफ आइडियाज़ मिलता रहेगा। गेटिंग इट? तो ये कुछ थे political ideas of Mao. I hope कि आपको समझ में आए होंगे। और जो Maoism पे एक क्वेश्चन आया करता है या पॉलिटिकल आइडियाज़ में माओ के क्वेश्चन आता है, तो ये कई सारे जो थ्योरीज हमने डिस्कस की है पॉइंट वाइज, इन्हीं को आप एक्सप्लेन कर दो, एग्जाम्पल्स दे दो, इनफ हो जाएगा आपके आंसर के लिए। तो कमेंट करके बताना आज का डिस्कशन आपको कैसा लगा। And thanks for watching guys, and please like share and subscribe my channel. See you in the next video. Bye bye, take care.